आमिले नर्मली इंटरनेट मा केई चीज खोजना परेवने कसरी खोच्छों। पहिला आमी गुगल वारुकुने सर्च एंजीन मा जान्छों। आफुला चाहिएको चीज टाइप गर्छों, एंटर गर्छों। सर्च एंजीन ले आमीला थुप्रे वेबसाइट चरों। ती मद्दे आफुला चाहिएको वेबसाइट मा आमी क्लिक गर्छों। तत्यों वेबसाइट बित्र चीर्छों। इंटरनेट मा आमीले नर्मली केई कुरा सर्च करने तरीका यही नहीं। कईलिकाई तेस्तो पनी लाग्षा कि गूगल संगा आमरो अरेक खोजको अरेक प्राश्नको उत्तर हुन्चा। गूगल मा नवेटीने चीज बनेको केई पनी चाहिना जस्तो लाग्षा। तरत्यों गलतों। इंटरनेट बीद्र यहोटा एस्तो स्पेस पनी चाह। एस्तो थाउँ चाह। जस्त लाएक Google ले अरु पुनाई पनी सर्च एंजिन ले इन्डेक्स करना सकते ना पत्ता लगना सकते ना आमी ले Google मा सर्च गरे रहा यह थाऊँ बेटाऊना सकते ना इंटरनेट को यही स्पेस लाई हामी डार्क वेब बन्चों Hello and Namaste everyone, this is me Pragya Khanal welcoming you all to yet another episode of Tech Arena आज़क एस एपिसोड मा हामी पुरा गरनेचों डार्क वेब को बारे मा डार्क वेब बने को के हो, is it legal or illegal, it's like कोसरी एक्सेस करना सकिन चो डार्क वेब मा के कस्ता गती विदी अरू उन्चन, we'll cover it all Recent report अनुशार, इंटरनेट मा अईले 1.88 बिलियन मंदा देरे वेबसाइट चरू शन्रे इंटरनेट मा एती देरे चीज अरू छन, जुन आमी ले एक्स्प्लोर गरे केई छैन र एक्स्प्लोर गरना संभब पनी चैना, इंटरनेट मा नपाईने साइदे केई चीज अरू लान या आमी ले हरे किसीमको प्रडक्स र सर्विसेश पाउन सक्छो जाहे त्यों लीगल होस, वाइल लीगल, एथिकल होस, वानेथिकल कस्तो किसिमको प्रडाक्स र सर्विसे शरू चे आमीले प्रयोगरने बनने गुरा आमरे आत्मा उन्चा डार्क वेब बनने बित्तिके देरे लेचे एसलाई illegal activities जरू उने ठाउं बने रेरने गरेको देखिन चा वेल, it's not completely wrong, डार्क वेब मा देरे illegal activities अरू उन्चन, तर डार्क वेब आफे मा criminals को लागी बनाई एको ठाउं उन्चन एसमा जती illegal काम अरू उन्चन, त्यो बंधा बड़ी legal काम अरू उन्चन डार्क वेब को जती negative sides अरू शन, तेतीने positive sides पनी शन इसले राम्रो काम को लागी प्रयो गरने वा नराम्रो काम को लागी प्रयो गरने बनने कुरा हमडे आत्मा उन्च आमीले दिन दिने चलोने सर्फेस वेब पनी तेस्ते ने ओ सर्फेस वेब को बारे मा एक शिनमा गुरा गरनेचु तर अहले को लागी एती बुझाँ की सर्फेस वेब बने को आमीले इंटरनेट मा नर्मली चलोने चीज जरू जस्ते फेस्बूग, यूट्यूग, गूगल इन्यारू सर्फेस वेब अंतर कत परशन इसलाइपनी कोसेले राम्रो काम को लागी प्रयो गर्शन बने, कोसेले न राम्रो काम को लागी प्रयो गर्शन कोसेले इंटरनेट लाई ज्यान को स्रोध को रूप मा लिंचन बने, कोसेले ये इंटरनेट को माध्यम बाट ठोगी गरने, चोरी गरने काम बनी गर्शन के महिना अगाडी मात्र योटा निउज आये को थियो, किर्थिपूर वस्ने दुईजाना व्यक्ति अरूले यूटुब मा एरेरा नकली नोट बनाऊ न सिखेरे ते नकली नोट को कारोबार गरने क्रम मा उनिय अरलाई प्रारी ले पक्राऊ गरे को थियो अब कोई ब्यक्ति ले ते यूटुब एरेरा ज्यान काकुरा अरू सिक्षन बने, कोई ते यूटुब आटा अनईतिक काम अरू सिक्षन प्लाचफर्म त यूटे ओ, कोसे ले तेसला रामरो काम गो लागी प्रायो गर्शन बने, कोसे ले ना रामरो काम गो लागी तेसेले कुने पनी टेक्नलोजी आपईले कहीले पनी प्रब्लम क्रियेट गर देना मांची ले त्यो टेक्नलोजी लाई प्रयोग गरने तरीकाले ओ प्रब्लम क्रियेट करने डार्क वेब पनी तेहिने ओ योकुने एक क्रिमिनल स्पेस होई ना सार्फेस वेब मा जस्ते एसमा पनी वेबसाइट जरूंचन, फोरम जरूंचन, सर्विसे जरूंचन. तर डार्क वेब लाई हीडन राखिये कोंच, योटा प्रोटेक्शन लेयर बित्र लुकाईये कोंच, यहाई बित्र उन्हें अरेक गतिविदी लाई ट्राक गरना निके गारोंच, तेस कारन क्रिमिनल अरको लागी डार्क वेब इसलाइक अहेवन, यहाँ थुप्रे इल्लि इटकाड नमबर्स को बेचबिखन हुँँच, इल्लिगल वेबन को बेचबिखन हुँँच, मानढ तसकरी का का मर उँँच, राम्रो डेटा को पनी बेचबिखन को का मर वुँँच. आमिले बेला-बेलामां सुनी राखे का उंच, कुळे गमपनी को सर्वर हैक बयोरे, डेटाबेस हैक बयरे बने रहा, त्यों हैक बयको डेटा को बेच बिखन डार्क वेब मा उन्चा, के मैना अगार्टी मात्र फेस्बुक को 1.5 बिलियन प्रयो करता को डेटा डार्क वेब मा बेची एको थियो, डार्क वेब ला अजे राम्रसंग भुझन को लागी, आमीले पहिला सॉर्फेस वेब रा डीप वेब लाई भुझन परशा, आमीले प्रयो करने इंटरनेट लाई तीन ओटा बाग मा बिवाजन गरना सकींज, पहिला उन्चा सॉर्फेस वेब, माईले अगी पनी बने सके कुछू, सॉर्फेस वेब बने को जे आमी सॉब इला थाब ब इस साइड सरुलाई आमीले गूगल, बिंग, वा याहू जसता सर्च एंजिन बाट एक क्लिक में पत्ता लगोना सक्षा, इसलाइ बीजिबल वेब पनी मानिन्चा, जुन सबईले सोजीड संगा देखना सक्षान, एर ना सक्षान, इसो एरदा सॉर्फेस वेब सेम्स अल तरह सर्फेस वेब को युटा ठुलो बेफाइदा चा, यो सबईले एडना मिल्ले, देखना मिल्ले बायको कारण एसमा यूमन एक्स्पोइटेशन हुंचा, ट्रोल्स अरूंचान, स्टोकर्स हुंचान, पॉर्नोग्राफी हुंचा, आइडेंटिटी थेफ्ट हुंचा, स सर्फेस वेब के कारण Google और Facebook लाइए आमरो बारे सबे ही कुरा था आउंचा, आमीले क्ये कुरा सर्च गरशं, आमी कसरी कुरा गरशं, आम्रो लोकेशन देखीला अगेरा, आमीले क्ये मन पर साभ रणने कुरा पनी ईक कंपनी अरू लै था आउंचा, जस्ते गूगल मां अमिले के एक चीज़ खोजे हुआ ने बलीपल्ट देगी फेस्बुक को वाल बरी तेई जीज़ को एडबर्टिजमेंट आई राखे कोंच इन फेक्ट आमरो ब्राउजिंग इस्ट्री गूगल वा फेस्बुक मात्रे वहिना आमरो इंटरनेट सर्फेस प्रोवाइडर्ज ले पनी थाऊंच यो सर्फेस वेब को कारण लियो तेस पची आउंच दीप वेब जुन चीज आमिले सर्फेस वेब मा बेटवना सकते नो ती चीज आमिले डीप वेब मा बेटवना सक्षो जस्ते आमरो डिजिटल बांक अकाउंट वा मेडिकल रेकर्ड्स वाकुने पनी पास्वर्ड प्रोटेक्टेड साइड शरू जसलाई साइन गर्णू पड़ने उंच डीप वेब लाए गूगल, बेंग वा याहू जस्ता सर्फ एंजिन बाट एक्सेस गर्णा सक्की देना जस्ते तपेको अनलाइन बैंकिंग खाता लाई, मईले गूगल मा खोजे बने त्यो बेटाउना सक्कीन न तेस्ते मईले गूगल बाट तपेको इमेल मा केके आयको जह बनने कुरा एरना सक्दीना इस सबाई पास्वर्ड प्रोटेक्टेड साइड शरू उन्च जो संग तेसको यूजर्णेम रा पास्वर्ड उन्च, उसले मात्र इस साइड शरू खोलना सक्षन एसता साइड शरू डीप वेब बित्र पर्शन तेस्ते फी-for-service साइड शरू पनी डीप वेब बित्र पर्शन जस्ते नेटफ्लिक्स ने एरो तपले नेटफ्लिक्स मा अकाउंट क्रियेट गरे रो केई पईसा तीर्णो भय पची मात्र त्या मुवी जरू एर न पाउनोंच बेसिकली जुन जुन वेबसाइड जरू साइड इन गरे पची मात्र इखोल्च ती सबे डीप वेब बित्र पर्शन इंटेनेट को 95% साचे डीप वेब अंतर गतने पर्शा तेस पची आऊँच डार्क वेब डार्क वेब चे डीप वेब के योटा ही साओ जस लाइक Google, Yahoo, जस ता सर्च एंजीन बाट इंटेंचनली हाइड करिये कोंच लुकाईये कोंच यो इंटेनेट को योटा secret network को दाट एक्जिस्ट अंडेग्राउंड इस वीत्र इंक्रिप्टेट वेब साइट चरूनचन दी साइट चरूले स्पेशल इंक्रिप्चन साफ्टवेर को प्रयोग करेर साइट को ओनर र साइट बिजिट करने प्रयोग करता को पही चान लुकाई दिये कोंच कसले त्यो वेब साइट सुरू करियो कसले त्यो वेब साइट विजिट करियो कुन ठाउबाटक गरियो बनने कुरा कसले लाई था आउन देन एब्रिवान रिमेंच अनोनिमस जस्ते सर्फिस वेब चलाँदा आमीले इंटरनेट मा गरने हरेक अक्टिविटी ट्राक बई राखे कोंच जस्ते फेस्बुक मा तपेले कसलाई के मेसेज पठोनू बयो के पोस्ट गरनू बयो के कमेंट गरनू बयो पेस्बुक संगा इस्दे सबैब गूले इस्टे गूगल संगा तपेले गूगल मा क्यके स उर्च गरनू बयो टेव सबे सर्च इस्ट tracking उनच तेसले तपेले गूगल मा कुने यवट्या प्रटाक्ट खोजनू बयो बने अरू साइड चारू मापनी त्यो प्रड़क्ट को एड आई राखे को देखना सकिन चा कसेला योकुरा प्रॉब्लमाटिक लागशा आमरो प्राइबेसी माथी इंटरफेर गरेगो जुस्त लागशा बने कसेला चे फिर योकुरा को मतलबने लागते न खासमा इंटरनेट अनोनिमस बनावनों को लागी सुरुगरिये कैई वही न यो योटा पॉब्लिक शेर्ड स्पेस बनेर बनाईये को जहा संसार को हरेक खुना मापसेर मांचे अरू एक आपसमा जोडीना सक्सन कनेक्ट गरना सक्सन तर जबा इंटरनेट पापुलर हुंदे गायो यो ओपन कम्युनिकेशन प्रॉब्लोमाटिक हुदे गायो जब्ले पनी जशको पनी कम्युनिकेशन इंटरसे्प्ट गारना सकने बाय अरू तो अरू, गॉबर्मेंट को confidential communication पनी शुरक्षितू ने छाड़ियो अन् दिस वस अनेक्सेप्टेबल तेस बची, मिड नाइन्टीन नाइन्टीज दिरा, युएस नावल रिसर्च लाब ले युटा एस्तो गोप्य नेटवर्क को बिकास कर्यो जसले संबेधन सिल communication लाई encrypt करी दिन थियो यो onion routing को concept थियो onion routing बनना ले जो सरी प्याज भी तर लेयर जरू उन्चन ते सरी ने onion routing लेजे हरेक communication लाई सुरक्षित बनोनका लागी multiple encryption layer को प्रयोक गरे कोंच जस्पची संब दुःहजार मा फ्री नेट नामको युटा software लांच करीयो जहाँ anonymously फाय जरू share गरना सकीन थियो publish करना सकीन थियो तरह फ्री नेट थेती popular बने बायना जस्को दुए बार्स पची संब दुःहजार दुए मा TOR नामको युटा private internet browsing network रिलीज़ बायो तोर बनना ले दो अनियन राउटर्स यो योटा वेब ब्राउजर हो वुच इस नेम्ड आफर देखनोलोजी देखना का लागी दे रहे ले तोर ब्राउजर के प्रयोगरने गर्सन तोर ले इंटरनेट को फेसने चेंज गरी दियो एसले योटा एस तो ओन्लाइन फ्रीली आनुनिमसली ब्राउज गरना शकने भए खासमा तोर को भीकास इंटरनेटमा बोपनी है ता में तेन गरना कम्युनिकेशन सेक्यर बनाभनना भए को थियो तर टोर का Creators अरुको नियत राम्रों वहेता पनी उनी अरुको यो आभिसकार ले Online Criminal Activities मा एती देरे प्रबापार ने छाओ बनने कुरा साइद त्यों वेलामा उनी अरलाईने Realization थिये न उला बिस्तारे टोर्ज असते अरु प्राइबेट ब्राउजिंग नेट्वर्क अरु बिल्ड उना थाले र यो संगई डार्क वेब ग्रो उन्दे गयो तर डार्क वेब 2800 मा पनी तेती पॉपुलर वने थिये न एसमा इलिगल काम अरु तेती उन्दे न थे डार्क वेब र एस बित्रा उने इलिगल काम अरु राइज हुनु को पसाडी क्रिप्टो करेंसी को ठुलो आच्छा जब 2009 मा बिटकोईन को सुरुआद बयो तेस बचीने डार्क वेब राइज हुन थालेको किना कि तो बन्दा आगाडünü डार्क वेब माँ इलिगल ट्रांज़ाक्चन गरना गारो थियो डार्क वेब आफे माता अनोनीमस थियो आमीले आपनो पईचान लुका आएब डार्क वेब एकसस गरना-ता सक्तियो तर एस बाटा financial transaction गरना ता एकदमे रिस्की थियो For example, महीले डार्क वेब मा कुने illegal product किन्न खोजे बने तियो सामान किन्न को लागी ता I have to pay money पहिसा ता तीर्ने परियो तर पहिसा तीर्ने को लागी किता महीले आपनो credit card को प्रयो गरना परियो वो आकुने अरू online banking transaction को प्रयो गरना परतियो तियो गरने बितिके मला bank लेता easily track गरना सकने बयो So illegal transaction को लागी it was risky तर बिटकोईन को सुरुवात संगाई financial transaction मा परिवर्तना आयो आमीले anonymously, independently financial transaction गरना सकने मयो ना अम्रो transaction को बारे मा सरकार लाई थाओंच ना bank लाई ना अरू कुने third party लाई यो उने बितिके डार्क वेब मा illegal activities अरू बढ़ना थाले अहीले पनी डार्क वेब मा उने लगबग सब़े कारोबार बिटकोईन के माध्यम बाटा उन्च बिटकोईन को राईज संगे जब डार्क वेब पॉपुलर हो दे गयो एसले illegal काम लाई मात्रे प्रोच्छान गरे न डार्क वेब को माध्यम बाटा देरे रामरा काम हरू पनी बढ़े जस्ते 2010 को अरब स्प्रिंग त्यों बेला Middle East country सरु मास सरकार बिरुद्ध प्रदर्शन अरु बई राखे को थियो ससस्त्र बिद्रोह चली राखे को थियो ती देश का सरकार ले त्यों बिद्रोह रोक नका लागी प्रोटेस्ट रोग नका लागी इंटरनेट मा बिभिन्न थरीको रोग टोक लगायेको थियो कती लेता इंटरनेटने शोटडाउन गरी दिये टुनिजियाको सरकार ले आपनो नागरीको फेस्बुक समेत हैक गरी दियो प्रोटेस्ट को सपोर्ट मा लेकने बलागर्स लाई सरकार ले अरेस्ट गर थियो तेस बेला डार्क वेब को प्रयोग गरे रो अक्टिबिस्ट अरु ले आपनो बिचार अरु पोस्ट गरते इंफोमेशन फ्लो गरते डार्क वेब ले उने अरुको पहिचान सुरक्षित राखनू संगे उने अरुलाई महतो पूर्ण स्रोत अरु, सामाजिक संजाल रब ब्लोग गरिये का वेबसाइट अरु समेट अक्सेस करना सहयोग गरियो 2010 को अरब स्प्रिंग बची 2011 मा डार्क वेब मा नया बिजनेस को सुरुवाद बयो The first ever online black market, Silk Road I'm pretty sure देरे जानाले यो नाम सुर्णू बयोगोचा अला Silk Road योटा online black market हो जहां illegal item हो बेच बिखनूंतियो Illegal drugs अरू from all around the world Cocaine, LSD, सब़े थरी को drugs को कारोबारूंतियो इसलाई illegal items को Amazon जस्ते मानीन थियो Here you could find anything that's illegal तर 2013 मा FBI यो साइट को बारे मा था पाये पची इसलाई शॉटडाउन गरी दियो मात्र दूई पर्सको टाइम मा इस कमपनी हैड 1.2 billion dollars in sales Silk Road को creator Ross Albrick लाई FBI यो समाते पची यो साइट शॉटडाउन बयो Ross Albrick लाई दूई आजी बन काराबास को सजाय बयो थियो अईले उनी Arizona को federal prison मा सजाय काटी राके काशन तर मात्र दूई बर्सको अंतराल मा 1.2 billion dollars कमाये को इस कमपनी को प्रयो करता कती थियो ला इसको demand कती थियो ला Nobody knows तर जब Silk Road शॉटडाउन बयो Silk Road version 2.0 लांच बयो तर जब एक बरस पाची Silk Road version 2.0 पनी शॉटडाउन बयो अनी Silk Road version 3.0 आयो यो प्रोसेस अईले समपनी चली राके कोचा Dark Web मा Ramra कामपनी बयराके काशन मने अनृतिक कामपनी बयराके काशन As I said already, it's not about the technology It's about how we use it कासेले Dark Web को प्रयोग आपनो information प्राइबेट राखना को लागी करसन Because अईले internet मा we are so much exposed Instagram मा आपी फोटो पोस करसो Facebook मा status लेखसो Twitter मा tweet करसो LinkedIn मा आम्रो whole work profile उन्छा Internet knows everything about us हाम्रो हरेक online activity track बयराके कुन्छा Privacy वनने कुरा हराँ दे गयको This might not be a problem for everyone There are some people love privacy Dark Web को formation उन्नो को कारण पनी यही नहीं थियो ताकि आमी ले internet anonymously चलोँना सकों Internet मा आम्रो privacy उस कुने profit making company वा government ले आम्रो सबै ओन्लाइन गतिबिधी track गरना ना सकों तिस्ते journalist अरुले पनी कुने संबेदन सिल अनुसंदान वा potential story को खोजी गरदा कईले काई आपनो IP address हाइड गरना को लागी Dark Web को प्रयोगरने गरशन Now if you are still confused Dark Web illegal हो की वही ना वाने र Dark Web is not illegal यो illegal होईना तर फिरी Dark Web को प्रयोगरे र अबईद गतिबिधी मा संबलगना उनुसे इनलीगल हो आमीले मजाले आखनो कम्पीटर मा Dark Web को प्रयोगरना सक्षा तर तेसको लागी आमीले special browser चाहें चाहें जस्ते Tor Browser आमीले नॉर्मली प्रयोगरने Google Chrome वा Mozilla Firefox बाठाचे Dark Web एकसेस करना मिल देना TorProject.org बने website बाठा तब इले साजीले संहर टोर ब्राउजर दाउनलोड गरना सक्षा डाउनलोड गए पछी You can connect to the Dark Web तर डार्क वेब माजे आमीले नॉर्मल सार्फेस वेब माजस्तो आख विले खुजे को कुराब बेटाउना साजील होचे होँदाई ना जस्ते आमीले Google Chrome माज़े यूट्यूब.com, Google.com टाइप कर सो डार्क वेब को वेब साइट माजस्तो साजीलो नाम होदेना इसमान नॉम्बर्स र लेटर्स को रांडम सीरीज होंचा अनि जस्ते आम्रो नॉर्मल ब्राउजर मा .com, .org होंचा डार्क वेब माँ .onion होंचा Google, Bing, बना जस्ते डार्क वेब को आखनो छूट्टे वेब सर्च एंजिन सरूशन जस्ते डॉक्टर गो, टर्च, डार्क सर्च, अन सो अन तरह डार्क वेब एक्सेस करता अलिकती सोतर कचे होना पर्षा जे पाए ते लिंक्स अरू क्लिक गर्दा तपे illegal site ती रपुग्न सकनोंचा scams मा पर्ण सकनोंचा यहाँ तो थुप्रही थरीका criminal चरूपनी उन्छान तपेको युटा गल्ती ले तपेको computer ने hack उना पनी सक्षा However, तपेले अईले समा dark web को बारे मा सुननू पनी बायको थिये ना वने पनी इट स्टिल अफेक्ट्स यू अजकल इंटरनेट मा एती देरे data leak रब ब्रिचे जरूनचान एती तपेको data पनी कुने एस्तो company को database मा थियो जुन कुने समय compromise बायको थियो बने तपेको data पनी dark web मा कते बेची राखे कुने सक्षा ना इफ यूर वोंडरिंग dark web मा कती पईसामा data बेच बिखन उन्चा बने रब लेट मी शो यू एन इंडेक्स योटा हैट facebook अकाउंट को 65 डॉलर मा बेच बिखन उन्चा देस्ते इंस्ताग्राम अकाउंट को 45 डॉलर यूएस को ड्राइवर्स लाइसेंस को 100 डॉलर देस्ते इस पेक यूएस ग्रीन काड को 150 डॉलर वन येर सब्स्क्रिप्शन भाय को Netflix अकाउंट को 44 डॉलर क्लोन क्रेडिट काड को 25 डॉलर डार्क वेब मा सोशल सेगरिटी यो बाहक पनी illegal drugs, hitman service, child pornography, human organs को बेच भिखन अरूंचन तरतियो बंदे मा डार्क वेब आफई मा इस नॉट अ टेरिबल प्लेस एधी तपैं इंटेंशनली डार्क वेब मा तेस्ता चीज घोजना थालनो बयो बने जै नाउ दाट माइट बी स्केरी एणिवे डार्क वेब रिलेटिबली योटा नया कॉंसेप्ट हो इंटरनेट को ओवोरल हिस्ट्री एरी कन डार्क वेब राइज मा आऊना थालेको देरे समय बयको पनी शैना इसका केई फाइदा आरू छन बने केई बेफाइदा आरू पनी शन लाइक एनी अदर टेकनलोजी डार्क वेब मा कसेको प्रतिक्रिया को डर बीना गुमनाम रहे रा तपेले आखुलाई सोतंत्र रूप मा अभिवेक्त गरना सकना था तर येही अमाउंट प्राइबेसी ले गरता डार्क वेब क्रिमिनल अक्टिपिटीज अरको लागी प्रयोगरना थालियो नेपाल मा पनी रिसेंटली डार्क वेब को प्रयोगरता बरदे गएको सा तर येले समझें मुस्ली कम्प्यूटर गीक्स रा हैकर्स अरू यो प्लाटफरम मा बड़ी अक्टिप देखिनचन डार्क वेब मा यूद को इन्वल्पमेंट बड़ी चन वाल देर्स नथिंग रॉंग विद आट पर्सनली आएथिंग इसा लिटल बिच स्केरी और राइट सो दस इस एट पर टुड़ाइज एपिसोड आई होप आज अको एसे एपिसोड तपे अरलाई इंट्रेस्टिंग लागे होला प्रभीदी संबंधी कुने पनी जिग्या साच वाईयो टोपिक माँचे वीडियो बनाई दिये उने जस्तो लाग्सा वने तो पहले आमरो यूट्यूब को कॉमेंट सेक्षिन माँचे वाईयर कॉमेंट गर्ना सकनोंच आमी आउदो एपिसोड माँ त्यो टोपिक माँचे वाईयर कुरा गर्ने चों तिल देन स्टे सेफ आन स्टे हैपी